अगर आप हर रोज देखना चाहते हो एक नया इंट्रेस्टिंग टेक वीडियो तो सब्सक्राइब किजिए और राउंडर बावा चैनल को और बेल आइकन दबाईए मेरे नए वीडियो को कब हो वो सब्सक्राइब मेरे चैनल और राउंडर बाव में आज के इस वीडियो में मैं आपके लिए आपके लिए अड्रोइड 8.0 ओरियो लांचर इस लांचर का यूज़ करके आपने सिंपल एंड्रोइड फोन को एंड्रोइड 8.0 ओरियो जिसा इंट्रफेस दे सकते हैं तो बहुत इंट्रेस्टिंग आप्लिकेशन है चलिए इसके हर एक फीचर को टेस्ट कर लेते हैं और जिब तक मेरा इंट्रूट चल रहा है आप मेरे चानल को सब्सक्राइब कर लिजए और नोडिफिकेशन मेल को दबा जीज़ेगा So let's get started आपको एक अप्लिकेशन डाउनलोड करनी है जिसका नाम है ओरियो लॉंचर फॉर एंड्रॉइड ओ तो इसके 10,000 डाउनलोड जे 3.8 स्टार है तो मैंने कई तरह के अप्लिकेशन से एंड्रॉइड लॉंचर 8.0 के उन में से ढूंड के सबसे बेस्ट वाला ए एरिया टीम का यह ढूंड के निकाला है तो इसको आपके सबसे पहले इंस्टॉल कर लेना है उसके बाद इसको ओपन करना है ओपन करते हो आपके फोन में खुद बखुद लोड हो जाएगा और खुद बखुद आपके फोन में चलना शुरू जाएगा तो यह Android 8.0 का इंटरफेस अब देख सकते हैं आपको Google का य इसके आपको ओडियो लांच पर कर देना तो एक भी कभी भी आपको कुछ प्रब्लम ने आएगी बाद हमेशा के लिए आपका ऐसा ही फोन रह जाएगा अगर आपको इससे आप बोल हो जाते हैं आपको कोई और थीम पसर नहीं आ रही हो तो आप सेम वाइस जाकर होम में जाकर इसको सिस्टम लांचर पर क्लिक करते हैं यह आपका अपके फोन जैसा हो जाएगा जो कि यह मेरा फोन ऐसा है तो मैं वापस इसको अन कर लेता हो ओन करते महीं आ चुका तो यह देख सकते हैं ऐसा है कुछ तो यहां गूगल की सारे अप्स मिल जाते हैं प्लेय म्यू सब्सक्रा digamos आपको यहां लेटर का अप्शन मिलता है तो आप अहीं लिछ आपकर लेकिन लेचेशंगे पिलिक करते हैं यह को जाते हैं मेरे फोन इंगल कंगे फोन में यह चाली हो जाते हैं आपचाहे कर दिया है तो हम बैक चल जाते है और भी कुछ जिसे दाइव हम सिंपलियाव इंस्टॉल करना है एक बार कर काम है उसके बास कभी भी आपको आपको ये अप्लिकेशन वापस दिखेगी नहीं तो हम चल जाते हैं वापस अपने वूम स्क्रीन पर आ जाने के वाद आपको आप्लिकेशन का यह रखना है और कॉलम्स रोज आप चाहे तो कम कर सकते हैं ज्यादा कर सकते हैं अपने हिसाब से आप अपने ग्रेट को समाल सकते हैं गर एकन लेयाओट में चले जाते हैं आइकण का सइस का यह पर लोगत को उसके बाद कहले लेबल लगाना यहां यह नहीं हमसिया आपको अफ्लीकेशन का आइकन दिखना चीह? आगे सकते हो अच्छाइब आप चैन्ज कर सकते हैं इसने को हम इंडिकेटर के डौट को और स्टैल All complete5 चालिक सब्सक्राइब सकते हो, फिर सक्राइब नूग लिख और ंगनेंर, सpfक्राइब सकते हो चेंज होतार रहे का वाल पेपर शो सर्च बार एंगर इक बार के लहाटा रहता है तो सब्सक्राइब की आपको दिखा रहता है तो कैसा रहां सोग्षक दूगल का तो इसी तरह हम वापस सेटिंग में चला जाता है तो सिफ देग्स्टॉप ही नहीं आपको और बी तरह के अ उसके बाद यहां आप लोकेशन लेटर बैक्राउंड को सब को चेंज कर सकते हो अलमोस्ट अप हर एक चीज ही कस्टमाइज भी है आप एपस को भी हाइड कर सकते हो चाहा हो तो अगर आपको अपने फोन अपने प्रीके से क्या बोलते है कस्टमाइज कर सकते हो तो देख सकते हैं ट्राफिशन एटरणीमेशन भीजिछ सकते हो तुसके यह लेबल कलर चेंज कर सकते हैं प्छर हम लेख सकते हैं बार यह पनदर से अंड्रीद च्छोइस और ओर यह लॉंचर प्लिक करते हैं यह आपका डीफॉल्ट ब्राउजर बन जाएगा तो हम चलते हैं लॉंचर सिटिंग में आप इनको रेट करना चाहिए और अब आउट में इनकी डीटेज परना चाहिए पड़ सकते हो री स्टार्ट लॉंचर भी कर सकते हो त यहां से आप Edit Remove App Info यह बहुत अच्छा दिया देगो नाम चेंज कर सकते हो अगर आप अंदर जाके देखें तो यहां आपको Simply App Info का Option मिलता है इसकाद आपको एक से आपको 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 सब्सक्राइब कर दो समझें Instagram के वजाए एडिट में चल जाए तो आपका नाम Simply Change कर स के माई डाम कुछ भी लिख सकते हैं दोसरों को सामने अपना शुआ और करने के लिए तो यही था इस launcher के अंदर हम इसके और फीचर को अगर आप चायो तो मैं नेक्स्ट वीडियो में आपके ला सकता है अगर मुझे दिमांड मेरे लीचर लिखे कि आपको ऐसे launcher की वीडि या किसी पी अप्लिकेशन का है चाहिए या फिर आपको किसी पी अप्लिकेशन का रिवीव चाहिए तो मुझे कमेंट सेक्शन बताएगा मैं ज़रूर इसके पर वीडियो बनने कोशिश करूँगा और शेयर कीजिए दूसरों को बताजिए Android 8.0 का इंटरफेश आपने सिंपल की चीज़ तो यही था इस वीडियो में थैंक्स वाव वाचिंग